Hello everyone, welcome to Dr.Rakesh physiotherapy. आज बात करेंगे IFT के बारे में, यानी कि interferential therapy के बारे में। इस वीडियो में बात करेंगे कि जो हमारे IFT का इलेक्ट्रोड होता है वो हमारे बॉडी पे किस तरह से प्लेसमेंट किया जाता है और यह हमारे बॉडी पे कैसे काम करता है। IFT यानी कि interferential therapy, जिसका उपयोग हम लोग पेन कंट्रोल के लिए करते हैं और नर्व स्टिमुलेट के लिए करते हैं। अगर IFT treatment लेते हैं, IFT से आप इलाज करवाते हैं, तो जिस एरिया में आपको पेन होता है उस एरिया में जब उसका इलेक्ट्रोड प्लेस करके उस मशीन से 10 से 15 मिनट का जो समय होता है, आप 20 मिनट भी कर सकते हैं, लेकिन 20 मिनट से ज़्यादा करना उचित नहीं होगा। जब 10 से 15 मिनट के लिए IFT करते हैं तो उस जगह पे जो है सो मसल्स पूरी तरह से रिलैक्स हो जाता है। जो आपका पेन है उसमें बहुत ही अच्छा इफेक्ट आता है, वो रिलीफ हो जाता है और जो आपका लोकल एरिया है वहाँ की ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाती है। मतलब आपको लगेगा कि यहाँ पे पेन हो ही नहीं रहा है, तो ऐसे हो जाता है, बिल्कुल पेन कंट्रोल हो जाता है, रिलीफ हो जाता है। तो जिस भी एरिया में आपको दर्द हो रहा है, चाहे शोल्डर में हो, चाहे एल्बो में हो, नेक में हो, बैक में हो, नी में हो, कहीं भी आप लगा के उसका इलाज कर सकते हैं। तो जो हमारी IFT है वो मीडियम फ्रीक्वेंसी के अंतर्गत आती है। जो हमारे physiotherapy में मोडेलिटी होती है वो तीन फ्रीक्वेंसी पे काम करती है, high frequency, low frequency and medium frequency. जो हमारी IFT modality है वो मीडियम फ्रीक्वेंसी के अंतर्गत काम करती है। तो कितना हर्ट्ज पे काम करती है, तो थाउजेंड से लेकर के टेन थाउजेंड हर्ट्ज तक जो है सो ये IFT काम करती है। सबसे पहला क्वेश्चन ये होता है कि हम लोग IFT का प्रयोग क्यों करते हैं। तो हम लोग IFT का प्रयोग नर्व को स्टिमुलेट करने के लिए करते हैं और जो हमारा मसल्स है उसमें कॉन्ट्रैक्शन जो है सो प्रोवाइड करवाते हैं IFT लगाने से। तो मसल्स कॉन्ट्रैक्शन के लिए और नर्व स्टिमुलेशन के लिए जो है सो IFT का प्रयोग करते हैं, जिसके वजह से हमारा पेन कंट्रोल होता है, पेन कम हो जाता है और हमारी उस एरिया पे पूरी तरह से रिलैक्स महसूस होने लगता है। अब जानते हैं IFT का प्रयोग कैसे करते हैं। IFT का प्रयोग में जो है सो एक IFT में दो चैनल होता है, दो चैनल में दो दो इलेक्ट्रोड होता है, यानी कि टोटल चार इलेक्ट्रोड होता है। तो दो इलेक्ट्रोड दो इलेक्ट्रोड, अगर हम इसको अगर प्लेस करेंगे तो हमें जो है सो क्रॉस वाइज लगाना पड़ता है। आपको मैं करके दिखाता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं यह एक IFT machine है जो हमारे क्लिनिक पे अवेलेबल है। ऊपर एक केबल लगा हुआ है जो मशीन को इलेक्ट्रिक बोर्ड से कनेक्ट करती है। बगल में एक स्विच दिया गया है जो मशीन को ऑन और ऑफ करने के लिए है। इस स्विच को ऑन करते ही आपके डिस्प्ले पे लाइट आ जाएगा। इसमें जो फंक्शन है, प्रोग्राम है, मैनुअल है, सब आपको दिखाएगा। नीचे बटन दिया गया है जिससे आप मोड सेलेक्ट कर सकते हैं, प्रोग्राम बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं, स्टॉप स्टार्ट कर सकते हैं, इंटेंसिटी बढ़ा सकते हैं और कम कर सकते हैं। बगल में दो चैनल है, दो चैनल में दो दो इलेक्ट्रोड है जिसमें भी इलेक्ट्रोड इलेक्ट्रोड वायर लगा हुआ है। दोनों इलेक्ट् दोनों चैनल में वायर लगा करके हम इलेक्ट्रोड से कनेक्ट करते हैं और इसके बाद इस इलेक्ट्रोड को हम बॉडी पे प्लेसमेंट करते हैं। तो आप जानते हैं कि बॉडी पे कैसे प्लेसमेंट करते हैं। इस वीडियो में IFT electrode का प्लेसमेंट लो Back pain के लिए किया जा रहा है। जो हमारे मरीज हैं उनको L two L three level पे Back pain है।
तो आपको सबसे पहले पेन को आइडेंटिफाई करना है, क्योंकि हर एक पेशेंट का पेन अलग अलग रीजन पे होता है। तो पेन को पेन एरिया आप आइडेंटिफाई कर लीजिए और इसके बाद इलेक्ट्रोड का प्लेसमेंट करिए। तो इलेक्ट्रोड को इस प्रकार प्लेसमेंट करेंगे। पेन पॉइंट को आइडेंटिफाई करने के बाद आपको इलेक्ट्रोड के ऊपर जेल लगा लेना है और पेन पॉइंट को ध्यान रखते हुए स्क्वायर में इलेक्ट्रोड को प्लेसमेंट करना है क्रॉस में। जैसे ब्लैक लगा रहे हैं तो ब्लैक को ब्लैक से क्रॉस करेंगे और रेड को रेड के से क्रॉस करेंगे और इस तरह से इसका प्लेसमेंट कर देंगे। इस तरह से प्लेसमेंट करने के बाद, इलेक्ट्रोड रखने के बाद माइक्रोपोर से आप इलेक्ट्रोड को चिपका सकते हैं या किसी भी प्रकार का आप उसके ऊपर वजन रख सकते हैं। इससे क्या होगा, इलेक्ट्रोड हिलेगा नहीं, अपने जगह से घिसकेगा नहीं। बिल्कुल इसी प्रकार से आप अपना इलेक्ट्रोड प्लेसमेंट कर लेंगे। इलेक्ट्रोड प्लेसमेंट के बाद आपको मशीन पे जाना है, जिसमें या तो आप मैनुअल या किसी भी प्रोग्राम के साथ जा सकते हैं। जो भी आपके नॉलेज के अकॉर्डिंग इस एरिया के लिए, इस पेन के लिए सही है, उस प्रोग्राम को सेलेक्ट करें या मैनुअली या प्रोग्रामिंग। और उसके बाद जो है सो मशीन को स्टार्ट बटन दबा दें और स्टार्ट बटन दबाने के बाद आप इंटेंसिटी को धीरे धीरे ऊपर की तरफ बढ़ाए, आगे बढ़ाए और बार बार मरीज़ से पूछते रहे कि कितना इंटेंसिटी मतलब उनको ठीक है। जितना ठीक रहेगा, जितना सहनीय रहेगा उतना तक करेंगे, ज़्यादा नहीं बढ़ाएंगे। जितना पेशेंट टॉलरेट कर सकता है उतना बढ़ाएंगे इंटेंसिटी और फिर छोड़ देंगे। IFT modality को आप एक सीटिंग में 10 से 15 मिनट तक का प्रयोग कर सकते हैं। इलेक्ट्रोड से जब वेव निकलता है तो क्रॉस में निकलता है, जैसे ब्लैक ब्लैक के साथ वेव निकलता है और रेड रेड के साथ वेव निकलता है। तो जब वेव निकलता है तो बीच में जाके क्रॉस करता है, वो वहाँ पे बीट फ्रीक्वेंसी बनती है, जहाँ पे इंटरसेक्ट करता है वहाँ पे बीट फ्रीक्वेंसी बनती है और उस एरिया में पूरी तरह से जो हमारी मसल्स रिलैक्स हो जाता है, मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन एक्टिविटी एक्टिव होता है और हमारे नर्व स्टिमुलेट होता है।
इसी प्रकार से IFT machine को सेट करेंगे। एक बार आपको जूम करके दिखाते हैं कि किस तरह से सेट किया है। जैसे कि आप देख सकते हैं, रेड इलेक्ट्रोड को रेड के साथ क्रॉस में लगाया गया है और ब्लैक इलेक्ट्रोड को ब्लैक के साथ क्रॉस में लगाया गया है। इससे जब वेव निकलता है तो बीच में दोनों आपस में टकराता है, इंटरफ्रेंस करता है, तो जिसके वजह से यहाँ पे एक नई फ्रीक्वेंसी जनरेट होती है, उसको बीट फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। और इस तरह से जो है सो वर्क करके हमारे मांसपेशियों को रिलैक्स करता है, पूरी तरह से नर्व को स्टिमुलेट करता है और हमारा पेन को कम करता है। इस वीडियो में IFT का प्लेसमेंट लो Back pain के लिए किया गया है, जिसमें आपको दिखाया गया है कि अगर लो Back pain रहेगा तो किस तरह से IFT इलेक्ट्रोड का प्लेसमेंट करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में IFT प्लेसमेंट का नेक्स्ट कंडीशन के साथ अप्लाई करेंगे। उम्मीद करते हैं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आया हो। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।